नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। आज मकर संक्रांति है, आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ये त्यौहार आपके जीवन में खुशियाँ लाते रहें। आज एक आर्टिकल पेपर में पढ़ा, हमारी खुशी का सच, सोचा आप सबसे शेयर कर दूँ, क्योंकि आप सब और हम सब जिस तैयारी में होते हैं, जिसमें होते हैं, तो कभी-कभी लगता है कि हम क्या पालें तो हमें खुशी मिलेगी, या जो लोग आ, नहीं सेलेक्ट हो पाते या किसी कारण बस उनको सफलता नहीं मिल पाती तो वो डिप्रेशन में चले जाते हैं या कुछ। तो देखिए कि खुशी वास्तव में कैसे मिलती है। तो ये आर्टिकल मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे लगा आप सबसे भी शेयर करूँ। एक स्कंदगुप्त नाटक पढ़ा था प्रसाद का, उसमें भी एक बड़ी बढ़िया लाइन कही थी स्कंदगुप्त ने, जब वो राजा बन जाता है तो कहता है कि अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है। मतलब मादक है, उसके में जो अधिकार लोगों को मिलते हैं उसका नशा उस पर छाता है, पर वास्तव में वो सारहीन है, किसी मतलब का नहीं बचता है जीवन के लिए। हम इस आर्टिकल पे चर्चा कर लेते हैं। यदि आप किसी अच्छी या सुख देने वाली चीज़ के पीछे भागते हैं तो ज़रूरी नहीं आपको खुशी ही दे, ज़रूरी नहीं आपको खुशी ही दे, इसके बजाय वह आपको दुख भी पहुंचा सकती है। सच एक, यह एक ऐसा सच है जिसे आप अनदेखा नहीं कर सकते। अपने आपने अक्सर महसूस किया होगा, पर यह समझकर भी खुशी पाने का दबाव कम नहीं होता। खुश तो रहना है हमें, पर हरदम ऐसा संभव नहीं। यह दबाव दरअसल हमारी सामाजिक नासमझी के कारण होता है। नासमझी के कारण ही हम जिंदगी में आने वाले हर अनुभव को हर अनुभव को समझकर उसका स्वागत नहीं कर पाते, बल्कि खुशी के पीछे भागते रहते हैं। खुशी के सच को समझने के लिए ये बातें समझनी है। हर वक्त मुस्कुराना खुश रहने का संकेत नहीं है। ज़्यादातर लोग खुशी को नकारात्मक भावों की अनुपस्थिति मानते हैं, यानी आपको हर वक्त खुश रहना है, हमेशा हंसते रहना है, ठहाके लगाना है, आनंद में रहना है, नकारात्मक एहसासों के आगे गूंगा हो जाना है, कोई प्रतिक्रिया नहीं करना। पर जरा सोचिए, क्या वास्तव में ऐसा संभव है? बेशक नहीं। खुशी एक संपूर्ण एहसास है, यह नकारात्मक एहसासों की अनुपस्थिति नहीं है। हमारे लिए जितना सकारात्मक एहसासों का महत्व है, उतना ही नकारात्मक एहसासों का भी। बस इन दो एहसासों के बीच बेहतर प्रबंधन आ जाए तो हम बेहतर महसूस करेंगे। इसे आप खुशी कह सकते हैं। खुशी आपको सफल बनाने में सहयोग करती है। इस कोटेशन को ध्यान रखना, खुशी आपको सफल बनाने में सहयोग करती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सफलता ही आपकी खुशी का पैमाना है। लेकिन आज हम सफलता को लेकर काफ़ी दबाव में रहते हैं। औरों से आगे निकलने की होड़ और अधिक कमाई के लिए जुटे रहना सफलता से जुड़ गया है। प्रसिद्धि से इसे जोड़ दिया गया है, पर क्या इससे खुशी मिलती है? शायद नहीं। हाँ, जीतने का एहसास ज़रूर होता है। अपने प्रयासों के कारण जीत का एहसास स्वाभाविक ही है, लेकिन जल्द ही हम पहले की तरह ज़मीन पर होते हैं। जीत का एहसास होता है जब हम किसी चीज़ में सफल हो जाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उस वो हमेशा के लिए खुशी रखेगा। थोड़े दिन बाद हमें लगता है कि ये हमने क्यों किया, इससे तो पहले ही ठीक थे। सबके साथ उनकी तरह ही सामान्य होते हैं। हारने वाले जीतने वाले से कम खुश होते हैं, ऐसा नहीं है। ज़रूरत की आवश्यकताएँ पूरी हो जाएँ तो उसके बाद अधिक पैसा या शोहरत खुश करे, यह भी ज़रूरी नहीं। हाँ, आप खुश हैं तो एहसास आपको सफल होने में सहयोग करेगा। खुश कैसे होंगे? आप अपना ख्याल रखते हैं, तन मन की सेहत का ध्यान रखते हुए समय का सदुपयोग करते हैं। शांत मन से वर्तमान पर टिके रहना आपकी खूबी है, तो आनंद और ऊर्जावान महसूस करेंगे। वर्तमान में बने रहने की यह खूबी आपको अधिक क्षमता से भर देगी। काम में मन लगेगा और आप अधिक उत्पादक बन सकेंगे। अंत में यह जरूर याद रहे कि हम सब अलग अलग हैं, तो हमारे लिए खुशी भी अलग ही होगी। हम हमारे यह हमारे व्यक्तित्व के अनुसार होगा। कोई बड़ी कंपनी का मालिक बनकर भी खुश नहीं होगा तो कोई बढ़ई का काम करके भी खुश होगा। किसी को घर पर मज़ा आएगा तो कोई बाहर काम करने में खुशी का अनुभव करेगा। यही खुशी है। खुशी हमें अपने अंदर तलाशनी है और हम हर चीज़ में खुश होंगे तभी खुश रहेंगे। ज़रूरी नहीं है कि हम ये चीज़ पा लेंगे तो खुश हो जाएँगे। इसलिए आप अपने ऊपर परीक्षा को दबाव के ऊपर ना लें, वो आपका एक वर्क है। आप खुश रहिए, परीक्षा दीजिए, आपको वो पसंद है आप करिए, आप सिलेक्शन पा जाएँगे ठीक है, नहीं पा जाएँगे तो कुछ और कर लेंगे। हताश नहीं होना है। और इस आशा के साथ कि आप सब लोग इसको, इस पर ध्यान देंगे, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे, अपने मना स्थिति पर ध्यान देंगे और खुश रहते हुए अपने जो भी आप कर रहे हैं वही वो काम करेंगे और आगे बढ़ेंगे। शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद। अगर आपको ये अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें।